Hi everyone, welcome to my channel. आज हम Kingdom Animalia का तीसरा लेक्चर, उसका तीसरा फाइलम स्टडी करेंगे, Phylum Platyhelminthes। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Phylum Platyhelminthes। Platyhelminthes mean flatworms. ये नम्स ने अपने क्वेश्चन में पूछा था कि Platyhelminthes मींस flatworms. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Then Platyhelminthes ये एसिलोमेट्स होते हैं। Platyhelminthes ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं, ये सिमेट्रिकल एनिमल्स होते हैं। ये ग्रेट बायलेटरिया से बिलोंग करते हैं, ये बायलेटरियल सिमेट्री शो करते हैं। ये भी यूएचएस ने अपने क्वेश्चन में पूछा हुआ है और ये भी यूएचएस का क्वेश्चन है कि Platyhelminthes एसिलोमेट्स होते हैं। Then इनके नर्वस सिस्टम की बात कर लें, इनमें well defined nervous system present होता है। इनके रेस्पिरेटरी और सर्कुलेटरी सिस्टम की बात कर लें, रेस्पिरेटरी एंड सर्कुलेटरी सिस्टम इनमें एब्सेंट होता है, इनमें एब्सेंट होता है। रिप्रोडक्शन की बात कर रहे हैं, इनमें रिप्रोडक्शन दोनों तरह की होती है, ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होती है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होती है। ए सेक्सुअल ये फिशन के थ्रू करते हैं। Platyhelminthes ये हर्मापोडिएट होते हैं, यानी कि both male and female reproductive organs present in one individual. ये यूएचएस ने अपने क्वेश्चन में पूछा था कि Platyhelminthes हर्मापोडिएट्स होते हैं। Platyhelminthes ये अब हम बात कर लेते हैं कि Platyhelminthes एक्टोपैरासाइट होते हैं या एंडोपैरासाइट होते हैं। फ्यू एक्सेप्शन की की वजह से Platyhelminthes are mostly endoparasites होते हैं। यहाँ पे एक्सेप्शन आ जाती है कि एक्टोपैरासाइट होते हैं या एंडोपैरासाइट होते हैं। ये एंडोपैरासाइट मोस्टली जो होते हैं Platyhelminthes एंडोपैरासाइट्स होते हैं। Platyhelminthes में फ्लेम सेल्स होते हैं और ये mostly flame cells present in Planaria, photonephridia, nephridians, planarians में प्रेजेंट होते हैं। Flame cells are present in planaria. और प्लेनेरिया साइज रेंज करती रहती है, Platyhelminthes की साइज रेंज, रेंज करती रहती है फ्यू मिलीमीटर से टू मीटर्स। प्लेनेरिया का साइज होता है टेन मिलीमीटर साइज इसका होता है। ये यूएचएस ने अपने क्वेश्चन में पूछा था कि Platyhelminthes एंडोपैरासाइट होते हैं और प्लेनेरिया का साइज टेन मिलीमीटर होता है। अब हम Platyhelminthes की एग्जाम्पल्स की बात करें तो ड्यूगेसिया, जिसको हम प्लेनेरिया कहते हैं, इसका साइंटिफिक, प्लेनेरिया का साइंटिफिक नेम पेपर में पूछा जा सकता है कि what is the scientific name of planaria, तो ड्यूगेसिया साइंटिफिक नेम है प्लेनेरिया का। ये फ्री लिविंग, फ्री लिविंग Platyhelminthes होते हैं और इन और आउटर सरफेस होते हैं। ये भी क्वेश्चन बन, बन के आ सकता है पेपर में कि free living ciliated outer surface Platyhelminthes कौन से हैं, तो वो ड्यूगेजिया या प्लेनेरिया ऑप्शन में दिया होगा, तो आपको अच्छे से देखकर उस ऑप्शन को क्लिक करना है। देन हम बात कर लेते हैं एग्जाम्पल नंबर दो की, फेस्कियोला, इसका कॉमन नेम लिवर फ्लूक है और ये यूएचएस ने अपने क्वेश्चन में पूछा था कि लिवर फ्लूक का साइंटिफिक नेम क्या है। फेस्कियोला लिवर फ्लूक का साइंटिफिक नेम है और ये endoparasite lives in sheeps and humans के अंदर, शीप्स एंड ह्यूमंस के अंदर होते हैं और ये mostly lives in bile duct. हम बाइल डक्ट में जो हमारा बाइल जो होता है, जो बाइल रिलीज करता है, ये फेस्क्यूला लिवर फ्लूक उसके बाइल डक्ट के अंदर होते हैं। देन हम तीसरे एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं टेनिया सोलियम। टेनिया सोलियम को कॉमनली हम टैपवर्म कहते हैं। टैपवर्म का साइंटिफिक नेम टेनिया, ये इस तरह भी पूछा जा सकता है कि टेनिया टैपवर्म का साइंटिफिक नेम बताएं तो Taenia solium, S O L I U M, Taenia solium, Taenia solium tapeworm का साइंटिफिक नेम है और ये एंडोपैरासाइट इन ह्यूमंस में, कैटल में एंड पिग्स में ये होता है। टेनिया सोलियम का जो इंटरमीडिएट होस्ट इसके होते हैं वो पिग्स हैं और कैटल होते हैं। मैं आपको बताता चला जाऊं कि ये जो हमारा लेक्चर है Kingdom Animalia के जितने भी मैं लेक्चर आपको बताऊंगा वो, वो इक्वली इंपॉर्टेंट है MDCAT के पॉइंट ऑफ व्यू से और एफएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से। जो एफएससी पार्ट वन के स्टूडेंट्स हैं उनको उनके बोर्ड एग्जाम्स में ये लेक्चर बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। जैसे कि Phylum Platyhelminthes में मोस्ट इंपॉर्टेंट जो शॉर्ट क्वेश्चन बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से है वो है व्हाट इज हर्मापोडिएट। ये क्वेश्चन पहले भी बोर्ड में आया हुआ है, हर्मापोडिएट्स क्या होते हैं। तो ये इक्वली लेक्चर्स इंपॉर्टेंट है both MDCAT students and FSc students. Then हम, हम अब Phylum Platyhelminthes के जो इम्पोर्टेंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो एमसीक्यूज हैं जो पास्ट पेपर्स में आए हुए हैं, ये तो मैंने आपको बता दिए कि ये flatworms Platyhelminthes होते हैं, ये नम्स में आया हुआ है, एसिलोमेट Platyhelminthes होते हैं, ये यूएचएस में आया हुआ है, ये तो मैंने आपको समझा दिया। देन अब हम बात कर लेते हैं कि जो Phylum Platyhelminthes के very very most important MCQs जो 2023 के MDCAT के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनकी बात कर लेते हैं। पहला एमसीक्यूज है flatworms बिलोंग टू। तो हम लेक्चर में ये बात कर कर आए हैं कि Platyhelminthes को हम flatworms कहते हैं, तो हमारा डेल्टा राइट होगा। Then scientific name of tapeworm क्या होता है? अल्फा में टेनिया सोलियम, बीटा में ब्लड फ्लूक, चार्ली में ड्यूगेजिया एंड डेल्टा में लिवर फ्लूक। ड्यूगेजिया प्लेनेरिया को कहते हैं। तो हमारे पास सेकंड एमसीक्यूज का आंसर टेनिया सोलियम होगा। टैपवर्म को हम साइंटिफिक नेम टेनिया सोलियम देते हैं और ये यूएचएस ने अपने एमसीक्यूज में पूछा था।
देन हमारा तीसरा एमसीक्यू था, a few species are free living and found in fresh water. नीचे दिए गए में से कौन सा free living and found in fresh water है? तो बात कर लेते हैं, अल्फा में प्लेनेरिया है, बीटा में टैपवर्म है, चार्ली में ड्यूगेजिया एंड डेल्टा में बोथ ए एंड सी है। तो प्लेनेरिया को ही ड्यूगेजिया कहते हैं, तो इसके लिए हमारा आंसर डेल्टा होगा, बोथ ए एंड सी।